गुड मॉनिंग फ्रेंड्स तर्मा इंजिनिंग ही ट्रांसफर में 303 जो सब्जेक्ट है इसमें कि हम इस्ट्रिम टर्बाइन पड़ रहे हैं इसमें एक छोटा सा टॉपिक और है डैट इस दा ब्लीडिंग ऑफ इस्ट्रिम तो जैसे कि हमको पता है किसी किसी भी टर्बाइ कंडेंसर और पंप तो हमने क्या किया है इसको ब्लीडिंग को समझने के लिए हम यह सबसकते हैं कि यह माली जी की बॉयलर है इस बॉयलर से क्या क्या है वन केजी ऑव इस्ट्रिम क्या और यह निकल रही है और वो टर्बाइन के अंदर क्या और यह पास हो रही है तो igence कर लेते हैं यहां से निकाल लेते हैं तो इसके बाद में मास बचेगा कितना मज़िएक काल लेते हैं तो इसमें पास हो गया माइनस M1 मायम क्या किया कि까요 larger से जो principal आहिए kितने किफ वन के लिए रिगा क्या नीए है, जो कि टरवाइन से पास होगी, तो उसको हमने क्यख कर लिए, different stages के अंदर से erect stack कर लिया, निकार लिया, first stage में समने क्या कर लिया, कितना M1 mouse कर लिया, तो बागी कितना पज़ेगा, one minus M1, one minus M1 आगे पास होई, फिर उसमें समने क्या कर लिया, M2 mouse, M2 gauge mass कर कर लिया, एक्सटर्क कर लिया, तो कितना बज़ेगा, वन मानस M1 मानस M2 मास, एक्सटर्क कर लिया, मन्ना 1 मानस M1 मानस M2 क्योंगे, इसमें से पास होगी, तो जो M1 मास की जो स्ट्रीम निखली थी, उसके एंथल्पी कितनी है, मान लेज़े, H1 है, और जो m2 मास की निकला था stream का उसके enthalpy माले जे कितनी h2 है okay इसके बाद में जो stream पास हुई 1-1-2 उसकी माले जे के enthalpy कितनी है h3 है और initial enthalpy कितनी थी उसकी h3 तो जो termine से stream पास हो दिए है finally कितनी हो दिए 1-1-2 जो जो इसके enthalpy h3 है क्या होगा इसको स्ट्रीम को लिक्विट के इंदर के लिए कि माल लेता हम हो कितनी है HF3 है है अब इसको क्या करते है पंप के तुरू क्या करते है आगे पास करते है तो HF3 जो इसमें स्टीम जो इसके अंदर से लिक्विड हो रहा है उसके एंटलपी कितनी है सेंसिबल हीट उसके पास कितनी है है तो उसको हम क्या करते है इस liquid को हम क्या करते हैं? एक heat से पास करते हैं, इस heat में क्या हो रहा है? एक तो टर्बाइन से drag की गई, m2 kg की steam आरी है, दूसरा यहाँ से पास होने वाला जो liquid है, condensed Chance से पास होने वाला जो liquid है, जिसकी sensible heat कितने है, एैस एफ त्री है, जिसकी sensible heat कितने हम एyl кров filtering है, है लोगर होने के बाद में इस से पस हो गया, उसकी जो पसे हो में श् もरी कितनी है तो यह इस टीम जो आरहे है जिसका है अर यहां से क्या रहा है लिक回 kijken के लिए गड़ जाती है तो हमने क्या किया करा से जो वने के संसिबे कितनी थी है थी थी उसको हमने फस हीटर से पास किया उसमें क्या हुआ इस्टीम जो आ रहे थी टर्वाइन से जिसकी एंथल्पी एस्टू दियो मास M2 था उसके वज़े से इसके सेंसेवल हीट बढ़ गए कितने हो गई एच अप्टू हो गई फिर एच अप्टू वाले लिक्विट को ह हमने अनुदार हीटर से पास किया है जिसमें की M1 और H1 एंथल्पी वाले इस्टीम आ रहे थी टर्वाइन से जिसकी वज़े से इसकी वापिस सेंसेवल हीट बढ़ गए कितने हो गई है इस हैच अफवन वाली सेंसेवल हीट वाले क्या करते हैं लिक्विट को हम किया करते है कैसे बढ़ा दिया से हमने इस्टिम Sekt अट करके तो टर्वाइन से सब्सक्राइब कर लिए और इस स्टीक को प्रकर करके उसके तैंपरेच्छर को यूटलाइस steam steam में convert करने के लिए उस पानी को हमको क्या करना पड़ेगा अब less here देना पड़ेगा तो boiler के अंदर जो heat supply हो गई वो क्या हो गई save हो गई तो इस तरह से हमने क्या किया turbine से steam extract करके bleed करके हमने क्या करते bleeding कर दी bleeding off steam कर दी उसके क्या कर दी हमने condensed water था उसका temperature क्या कर दी हमने बढ़ा दिया sensible rate उसके बढ़ा दी उसके वाज़े से क्या होगे boiler के अंदर हमको heat supply क्या करने पड़ी कम देनी पड़े तो जैसे कि हम जानते हैं कि net जो heat supplied होती है वह कितने होती है work done divided by heat supply तो हम क्या करते है work done देखते हैं कहां कहां पर कैसे कैसे work done हुआ work done अगर हम देखें तो यहां पर 1 kg of mass जो जा रहा था जिसके enthalpy कितनी थी S थी उसमें से सबसे पहले हमने क्या कर लिए B1 पर क्या कर लिए steam extract कर लिए कितनी M1 और जिसके enthalpy कितनी इसके लिए क्या हो गया work done हो गया इस पर्टिकूर स्टेज के लिए देन आगे कितनी स्टीम पास होई एंवन तो यहां चले गई वन आ रही थी एंवन यहां चले गई तो बागी स्टीम बितनी बचिए 1-1 तो 1-1 जो स्टीम में उसमें कितना enthalpy ड्रॉप हो यह है एच वन मानेस इस स्टू हो गया enthalpy ड्रॉप तो मास्तों कितना हो गया 1-1 और एंथल्पी ड्रॉप कितना हो गया एस्टू मानेस एच वन तो यह इसका क्या हो गया work done हो गया for the b1 से लेकर के बी टू के लिए इसके बाद में कितनी स्टीम बाहर गई 1-M1-M2 और उसका enthalpy drop कितना हो गया S3-S2 तो work done कितना हो गया 1-M1-M2 bracket S3-S2 तो हमने क्या किया जो 1 kg of steam जो इस turbine के इंदर आ रही थी उसका different stages के लिए work done calculate कर लिया for AB1 के लिए हमने निकाल लिया that is the 1 into H-H1 1 तो इसका mass हो गया और enthalpy drop कितना हो गया 1-M1 क्योंकि 1-M1 इंदर चला गया 1-M1 bracket enthalpy drop H2-H1 तो यह इसका work done हो गया then B2C के लिए हमने निकाल लिया mass कितना है 1-M1-M2 और enthalpy drop कितना हो गया H3-S2 तो यह enthalpy drop हो गया तो हमने इसके लिए क्या निकाल लिया turbine का work done निकाल लिया then heat supply के अगर अपन बात करें तो heat supply कितनी करनी पड़ी है अपन को H यहां पर हो है और यहां गई कितनी है H1 तो H-H1 इतनी heat में को क्या करनी पड़ी supply करनी पड़ी तो work done मुझे पता है heat supply मुझे पता है तो मैं क्या निकाल सकता हूँ तो efficiency बराबर कितना आ गया work done divided by heat supplied तो हमको क्या करना पड़ा heat supplied क्या करनी पड़ी इस particular case के अंदर bleeding of the stream भी case के अंदर हमको क्या करनी पड़ी heat supplied कम करनी पड़ी जब हमको heat supply क्या करनी पड़ी कम करनी पड़ी तो turbine की जो efficiency क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी टर्बाइन के efficiency बढ़ जाएगी यह हमारा purpose है कि जो turbine जो stream टर्बाइन उसकी efficiency क्या हो जाए improve हो जाए तो simple हम bleeding of the stream करके इसके concept को समझ करके इसके अंदर हमने energy analysis कर दिया work done निकाल दिया तो इसको समझ करके हम यह देख सकते हैं कि जो heat supplied है इसकेस के अंदर क्या होती है कम होती है to convert the water into steam so efficiency will be increased तो efficiency क्या हो जाएगी increase हो जाएगी तो आप लोगों यह clear हो गया होगा what is the bleeding of steam thank you